नमस्कार आप देख रहे हैं अनुपम न्यूस आई ये रुख करते हैं खबर की ओर खबर जन्पद मिर्जापुर से देश के सभी केंदरी एवम राज सरकारों के मंत्रालेओं विभागों और सारवजे उपकरमों के लिए वन स्टाप आनलाइन खरीद मंच गवर्मेंट ये मार्केट प्लेस जेम के त्वारा आल मिर्जापुर के राज की इंटर कालेज मैदा में आयोजित जेम संबाद मेला का भब आयोजन किया गया जेम संबाद मेला का सुभारम केंदरी राज मंत्री वाणी उद्योग मंत्राले भारत सरकार अनुप्रिया पटेल ने दीप प्रजोलित कर किया प्रजोलन के पुरुच जन्पद मिर्जापुर वा आसपास के जन् केंद्री मंत्री ने कहा कि जेम ऐसा प्लेट फार्म माध्यम है जो देश के उद्यमियों, कारीगरों, बुनकरों और स्वयम साहेता समुऊं को देश के लगभग एक लाख बीस हजाद सरकारी करेताओं, खरिदारों से जोड़ने का काम करता है इसके साथ यह देश भर के दूर दराज इलाकों से कारीगरों, बुनकरों और महिला उद्यमियों को जोड़ने का भी महत्पूर कार कर रही है जिलादिकारी प्रिंकांज रंजन ने मिरजापूर उद्यमियों से अपील करते हुए कहा कि जन्पत के सभी छोटे बड़े सुच मलग उद्यमि वह किसी छितर में कार कर रहे हैं जेम से जुड़े ताकि देश के प्रतेक सरकारी कारेलों में मिरजापूर के उत्पात को क्रे किया जा सके इस अवसर पर बिधायक छानवे रिंगी कोल जिलाद्यच भाषवाबरीज भूसर सिंग अध्यच नगरपाली का स्याम सुंदर केशरी ए सी ई ओ जेम वाई के जेम के बारे में पोटल के मुख्य कारिकारी अजिकारी सी ई ओ प्रसांत कुमार सिंग ने बिस्तार से बताया सी ई ओ के अंसार जेम ने अब तक लगभग 18 लाग से अधिक बिक्रेताओं को अपने सांथ चोड़ा है सरकारी खरीद प्रक्रिया में जेम ने कृता और बिक्रेताओं के बीच आने वाली सभी रुकाउटों का समाधान भी निकाला है और इससे देश के खजाने को भारी बचत हो रही है एक अंताजे के अनुसार अब तक इस मत से देश को लगभग 60,000 क्रोन रुपे की बचत विर्जापूर में आज जेम संबाद बेला का आयोजन किया गया है इस जेम संबाद बेला के आयोजन के मांधियम से हमारी खोशिश है कि हमारे अपने जो स्थानिये कालीन और दरी के बुनकर है जो हमारे पीतल के उत्यमी है मिटी का बर्दन बनाने वाले जो हमारे पॉर्टर्स है लकडी के खिलोना बलाने वाले हमारे कारिगर है और चुनार के बलुआ पस्थर की शिल्पकारी करने वाले जो हमारे शिल्पकार है और इसके साथ ही जो हमारे स्वेम सहायता की समू की महिलाए है और जो हमारे और भारस सरकार को उनके विभीन मंत्रालें को विभागों को और नॉमस बॉडिस को और पीएस्ट्यूस को बेचने का एक माध्यम बने और इसमें भड़ चड़कर इन सभी ने हिसा लिया है हमारे जैम के CEO स्वैम पीके सिंग जी यहां पर आये हैं पूरी टीम कई दिनों से यहां पर मेहनत कर रही है और मुझे बेहत प्रसंदता है कि लगबग 400 हमारे यह ऐसे कारीगर हैं ऐसे पॉर्टल हैं उद्यमी हैं बुनकर हैं शिल्पकार हैं जिनका रेजिस्ट्रेशन जैम पॉर्टल पर हमने कर लिया है और इन सभी को अब एक बड़ा बाजार मिलेगा इनका कारोबार बढ़ेगा इनकी आमदनी बढ़ेगी इसके बहाने वोकल और लोकल इस हमने भावना को भी आगे बढ़ाया है अपने स्थानी उत्पादों को हम एक मौका दे रहे हैं और मिर्जापुर जनपत के जो हमारे यह सारे लोग है इनके आर्थिक सशक्तिकरण की दिशा में यह बहुत ही बड़ी पहले आपको धन्नवाद की वागई यह बहुत बड़ा मिर्जापुर जद्मतवास में पागे बढ़ें जित्रे हम भी वैपारी हैं दूसरा यह हैं जो आलग में एहरावरा में अगर कुछ उद्योग हैं मिर्शापुर में पूद्योग ह कैसे ही आगे बढ़ेंगे कैसे ही पहले ही मैंने आपको बताया कि जैम की टीम आज यहां नहीं पहुंचे पिछले 15-20 दिन से निरंतर जैम की बहुत बड़ी टीम हमारे लोकल आड्मिनिस्ट्रेशन के साथ समन्दर बना के काम कर रही हैं हमारे टीम के अफसर चुनार में ह इसके साथ ही अहरोरा में जो लकडी का खिलोना बनाने वाले हमारे कारिगर हैं उनके यूनिट्स तक भी पहुंचे यानि कि यहां के स्थानिय उत्पादों की इन्होंने जो फोटोग्राफ्स लगाई हैं आप देखिए वो फोटोग्राफ्स तक उन्होंने मौके पर यू सब्सक्राइब के साथ हमारी टीम कनेक्ट हुई और यही कारण है कि जो बाहर आप बहुत बड़ी प्रदर्शनी देख रहे हैं उसके एक-एक स्टॉल में जाईए और देखिए आपको सब लोकल मिर्जापूर के आर्टिसंस मिर्जापूर के पॉर्टर्स मिर्जापूर क इंडस्ट्री के लोग यहां पर आपको नज़र आएंगे सब पहले से ही कनेक्ट हो जब इसको इंटरनेशनल जी एसस मेला है इस पोर्टल को इंटरनेशनल वायर्स ने इसको एसस किया यह और अभी इस पर हमारी सरकार ही खरीदारी कर रही है यह गवर्मेंट इमार्केट कर रही है